मैं डॉक्टर दिव्या सिरिंडरन, वाइनानिक दी मौसन के मिपोपल, प्रदेश की मौसन के बारे में देखा गया तो पिछले चोबिश दुन में अधिप्रदेश के काफे जगाओं में पंडर स्टर्म और हल्का सा बारिश दर्ज किया है, वेस्ट अंपी में अंसुलेटर अधिक्तम ताबमार वेस्ट अंपी में दर्जिया खरी अधिक्तम की बारे में देखा गया तो एक वेस्टन डिस्टर्बेंट सक्रिय है 5.8 km में और नौर्थ अंपी के ऊपर एक साइसर है 1.5 km में ये ये सिस्टम की वज़ज़ से अभी आने वाले दिनों के लिए हमने फ फीचर मन्सून ओंसेट होने तक का ये फीचर है तो ये टाइम में आने वाली दिनों में भी तंडर स्टम अक्टिविटीज के लिए उप काफी चैंसे है तो यह पर आप देख सकते हैं आज के लिए हमने साथ एस्ट और साथ एस्ट एनपी के काफी दिस्टिक्स में तंड साथ एस्ट एनपी के कुछ कोई डिस्टिक्स में अभी भी टेंब्रेचर फॉर्टीफ़ के पास पास है जैसे चातारपूर, सिथी, सिंग्डोली ये रीजियन में हम हीट विव के ले भी वानिंग दिया है और कल कास्ती दी दिखा गया तो कल भी साथ एस्ट एस्ट एनप गस्ट एनपी में तेम्रेचर ओर बढ़ने का चैंसे से इसलिए निवाडी से हम सिग्रोली तक ये पैच में हीट वे वानिंग पीला रंग में दिया है और तेरा तारिक देखा गया तो भी ये हीट वे वानिंग कंटिनू रहे है एस्पेशले नौर्थ एस्ट एस्ट एस् हीट वेव कंडिशन थोड़ा कम हो रहे है तेम्रेचर ओर कम होने का चैंसे से तो हम वहाँ से निकाल दिया हीट वेव का वहनी बट सेंट्रल एंड साथ वेस्ट साथी स्टेंपी में तंडर स्टम एक्टिविटी चालू रहेंगे 30 से 40 किलोमेटर कर आवर के विंग के साथ और अभी का मनसून की स्टाटिस दिखा गया है तो मनसून अभी कल से ज्यादा चेंज नहीं आया महाराष्णों में एक हलका सा पोशनी एडवांस किया है तो आप आने वाले दिनों में भी मतल मनसून करेंट का वीक होने का चैंसे मॉडल्स बता रहे है इसलिए और कुछ अधियर प्रदीश में मनसून अंसेट करने के लिए है तैंक जिए